नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। आज हम लोग सहायक अध्यापक आकलन परीक्षा से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट पेडागोजी के क्वेश्चंस को देखेंगे, जो कि आपके आने वाली परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाला है। क्वेश्चंस का लेवल हम लोग का उसी प्रकार होगा जिस प्रकार झारखंड के विभिन्न प्रकार के परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, अर्थात कि झारखंड में जितने भी शिक्षक संबंधी परीक्षाएं हुई हैं उसमें जिस प्रकार का लेवल था क्वेश्चंस का, उसी लेवल के प्रश्नों को आज हम लोग हल करेंगे, जिससे आपका एक प्रकार से आइडिया लग जाएगा कि आपके आने वाले परीक्षा में किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, तो बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप जान लें कि सहायक अध्यापक आकलन परीक्षा का जो फॉर्म है वो भराना शुरू हो चुका है, आप उसे जा कर के सबमिट कर सकते हैं। आप चाहे वन से फाइव का तैयारी करते हो या फिर सिक्स टू एट का एग्ज़ाम लिखने वाले हों, इन दोनों ही पेपर के लिए आज का वीडियो बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाला है। तो बिना किसी देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर इस वीडियो को आप पूरा देखते हैं और डिटेल में अच्छी तरीके से देखते हैं तो मेरा विश्वास मानिए एक से दो प्रश्न आप इस वीडियो से आपका परीक्षा में मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और आते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। प्रतिभाशाली बालकों हेतु तो किस प्रकार की शिक्षा व्यवस्था होनी चाहिए? विशेष स्कूल की व्यवस्था होनी चाहिए, विशेष कक्षा की व्यवस्था होनी चाहिए या फिर तीव्र प्रोन्नति होना चाहिए? तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। इसका करेक्ट आंसर याद रखेंगे, ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, प्रतिभाशाली बालकों का बुद्धिलब्धि स्तर होता है। प्रतिभाशाली बालकों का बुद्धिलब्धि स्तर क्या होता है? 140 से ऊपर, 120 से 130, 100 से 120 या फिर इनमें से कोई नहीं। Most important question, very important, tick करके रखें क्योंकि झारखंड के शिक्षक संबंधी परीक्षाओं में ये झारखंड का फेवरेट क्वेश्चन है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन अगर आप देखते हैं तो आपको पता लग गया होगा कि इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत सारे पूछे गए हैं। इस प्रकार के नहीं, इस प्रकार एकदम डिटो यही क्वेश्चन पूछा गया था 2016-2013 में। अगर आपने जेटेट का परीक्षा दिया था तो आपको पता होगा। ठीक है, प्रभावशाली बालकों का बुद्धिलब्धि स्तर क्या होता है? 140 से ऊपर होता है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 140 से ऊपर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से क्या प्रतिभाशाली बालकों की शिक्षा में सम्मिलित नहीं है? विशेष स्कूल शिक्षक की व्यवस्था, विशेष कक्षा की व्यवस्था, तीव्र प्रोन्नति या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कूल में उच्च स्तर की शिक्षा प्रदान की जा रही है, इसका क्या प्रमुख संकेत है? पाठ्यपुस्तक एवं शिक्षण सामग्री, बच्चों का उपलब्धि स्तर, या फिर कक्षा कक्ष व्यवस्था, या फिर ऑप्शन डी है बुनियादी सुविधा। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर देने का प्रयास करेंगे। अगर आपको इसका करेक्ट आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करें, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर लिखें, उसके बाद वीडियो को कंटिन्यू करें। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, छात्रों का उपलब्धि स्तर। ठीक है, अगर किसी विद्यालय में उच्च स्तर की शिक्षा दिया जा रहा है, आपका जो शिक्षण शिक्षण हो रहा है स्कूल में, उस शिक्षण का स्तर सही है कि नहीं, अच्छे ढंग से शिक्षा दी रही है, दिया जा रहा है कि नहीं स्कूल में, इस चीज़ का पता लगाने के लिए आपको छात्रों के उपलब्धि स्तर को जानना आवश्यक है। पाठ्य पुस्तक एवं शिक्षण सामग्री से हमें बच्चों के उच्च स्तर की शिक्षा का नहीं पता चलेगा, कक्षा कक्ष की व्यवस्था से हमें नहीं पता चलेगा, बुनियादी सुविधाओं से भी हमें नहीं पता चलेगा। लेकिन छात्रों का अगर आप उपलब्धि स्तर जान लेते हैं तो आपको स्कूल में उच्च स्तर की शिक्षा दिया जा रहा है या फिर नहीं दिया जा रहा है, इस चीज़ के बारे में पता लग जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, छात्रों के उपलब्धि स्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बालकों के, ठीक है, प्रतिभाशाली बालकों के बौद्धिक विकास हेतु अध्यापक को क्या करना चाहिए? जिज्ञासायुक्त प्रश्न पूछने चाहिए। ऑप्शन बी है अलग सोच के अवसर प्रदान करने चाहिए। ऑप्शन सी है विश्लेषण युक्त एवं प्रायोगिक प्रश्न पूछना चाहिए, या फिर लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो करेक्ट आंसर है वो होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। शिक्षक को जिज्ञासा युक्त प्रश्न भी पूछने चाहिए बालकों से, अलग सोच के अवसर भी प्रदान करने चाहिए और विश्लेषण युक्त एवं प्रायोगिक प्रश्न भी पूछना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक तेरह वर्षीय बालक बात बात में अपने से बड़ों से झगड़ा करने लगता है और हमेशा स्वयं को सही साबित साबित करने की कोशिश करता है। वो विकास की किस अवस्था में है? प्रारंभिक बाल्यावस्था में है, किशोर अवस्था में है, युवावस्था में है या फिर बाल्यावस्था में है? तो यहाँ पे तो दो प्रकार का हिंट दिया गया है जिससे आपको पता चले कि वो किस अवस्था में है। एक तो हिंट दिया गया है कि वो बच्चा कितना है, तेरह वर्षीय बच्चा है। दूसरा आपको हिंट दिया गया है वो बात बात पर झगड़ा करने लगता है और स्वयं को बड़ा तथा बड़ों को छोटा समझने लगता है, जिससे आपको पता चल रहा होगा कि वो बच्चा किस अवस्था में है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, किशोर अवस्था, क्योंकि आपको पता होगा किशोर अवस्था का जो स्टार्टिंग है वो बारह तेरह साल से शुरू हो जाता है। ठीक है, और एक चीज़ यहाँ पे जो हिंट दिया गया है वो दिया गया है कि वो अपने को बड़ा समझता है तथा बड़ों को छोटा समझता है। किशोर अवस्था का सबसे बड़ा और खासियत बात यही होता है कि किशोर अवस्था एक ऐसा अवस्था है बालकों के जीवन में कि उस समय वह स्वयं को बड़ा समझने लगता है तथा बड़ों को छोटा समझने लगता है और स्वयं को सही साबित करने के लिए वो बड़ों से अक्सर झगड़ते रहता है। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा किशोरावस्था। नेक्स्ट है बिग एवं हंट के अनुसार, ठीक है, बिग एवं हंट के अनुसार विशेषताओं को सर्वोत्तम रूप से व्यक्त करने का एक शब्द है परिवर्तन। परिवर्तन शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक होता है। अर्थात कि इस क्वेश्चन में पूछा गया है बिग एवं हंट के अनुसार ऐसा कौन सा अवस्था है जिसमें परिवर्तन शामिल शामिल होता है और जो परिवर्तन होता है वो केवल एक स्तर पर नहीं होता है बल्कि शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक इन तीनों ही क्षेत्रों में परिवर्तन होता है। तो वो कौन सा अवस्था है यह आपको बताना है। शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या फिर प्रौढ़ावस्था। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी किशोरावस्था। किशोरावस्था बालक के जीवन का एक ऐसा काल होता है जो कि परिवर्तन का काल माना जाता है और परिवर्तन किसी एक क्षेत्र में नहीं होता है बल्कि उसमें शारीरिक, सामाजिक और मनोवैज्ञानिक तीनों प्रकार के परिवर्तन सम्मिलित होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी किशोरावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली विद्यार्थी अपसारी चिंतक होता है, बहिर्मुखी होता है, बहुत परिश्रमी होता है या फिर अभिसारी चिंतक होता है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे आपको सभी जो ऑप्शन है वो करेक्ट लग रहे होंगे, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, अभिसारी चिंतक होता है, ठीक है। क्योंकि प्रतिभाशाली जो शिक्षार्थी होते हैं वो बहिर्मुखी भी हो सकते हैं या फिर अंतर्मुखी भी हो सकते हैं, ठीक है। वो बहुत परिश्रमी होते हैं, कोई कोई स्टूडेंट बहुत परिश्रमी होते हैं, लेकिन कोई कोई प्रतिभाशाली शिक्षार्थी ऐसे होते हैं जो दो तीन घंटा पढ़ते हैं लेकिन फिर भी वो सबसे अधिक नंबर लाते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि वो बहुत परिश्रमी ही हो, कम परिश्रमी बालक भी प्रतिभाशाली बालक हो सकते हैं और अभिसारी चिंतक हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, परंतु अपसारी चिंतक सभी प्रतिभाशाली शिक्षार्थी होते हैं। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली विद्यार्थी अपनी क्षमताओं को तब तक विकसित कर पाएंगे वे निजी कोचिंग कक्षा में पढ़कर बार बार उनकी परीक्षा होगी। ऑप्शन सी है, वे अन्य विद्यार्थियों के साथ अधिगम प्रक्रिया से जुड़ते रहेंगे, जुड़ेंगे, या फिर ऑप्शन डी है, उन्हें अन्य विद्यार्थियों से अलग किया जाएगा। अर्थात कि प्रतिभाशाली शिक्षार्थी अपनी क्षमताओं को किस प्रकार विकसित कर सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वे अन्य शिक्षार्थियों के साथ अधिगम प्रक्रिया के साथ जुड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे एक वर्ड आया है ऑप्शन ए में निजी कोचिंग, ठीक है। आप चाहे किसी भी प्रकार का टीचिंग का परीक्षा लिख रहे हो, सी टेट हो, जे टेट हो या फिर कोई भी टेट हो, आप अगर आपके क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आए, उसमें कोचिंग से संबंधित कोई वर्ड देख लें तो उसको पहले ही हटा दीजिएगा, ठीक है। चाहे वो किसी भी प्रकार का क्वेश्चन हो, कोचिंग से संबंधित कोई भी अगर आपके क्वेश्चन में वर्ड आता है तो वो नहीं होगा, वो उसको हटा दीजिएगा, ठीक है, पहले ही हटा दीजिएगा, क्योंकि वो नेगेटिव वर्ड है। और जब हम लोग स्कूली शिक्षा का बात करते हैं तो कोचिंग से संबंधित कोई भी बात सत्य नहीं होता है, ठीक है। बार बार उनकी परीक्षा होने से भी वो अपने प्रतिभा और क्षमता का विकास नहीं कर सकता है, क्योंकि अगर कोई बालक प्रतिभाशाली विद्यार्थी है, ठीक है, उसको अपनी क्षमताओं को बढ़ाना है, वो बार बार कोचिंग, बार बार परीक्षा अगर लेंगे तो वो उसी स्तर पर रहेगा, ठीक है। जैसे कोई अगर पढ़ने में सही नहीं है, उसको आप बार बार परीक्षा ही ले रहे हैं तो वो पढ़ने में कैसे सही हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन डी में था कि उन्हें अन्य विद्यार्थियों से अलग किया जाएगा। अन्य विद्यार्थियों से अलग किया जाए तो उसके प्रतिभा की क्षमता बढ़ेगा नहीं बल्कि वो घटेगा, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वे अन्य विद्यार्थियों के साथ मिलकर अधिगम प्रक्रिया से जुड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बच्चे सामान्यतः अपने शिक्षकों को पसंद नहीं करते हैं, बिना किसी की सहायता से अपने सामर्थ्य का पूर्ण विकास करते हैं, मानव के लिए महत्वपूर्ण किसी भी क्षेत्र में असब अस्वभावता अच्छा निष्पादन देते हैं, या फिर ऑप्शन डी है सामान्यतः शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं और सामाजिक अंतःक्रिया में अच्छे नहीं होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रतिभाशाली बच्चे किस प्रकार होते हैं, यह मानव के लिए महत्वपूर्ण किसी भी क्षेत्र में अस्वभावता अच्छा निष्पादन देते हैं, मतलब समाज में रहते हुए समाज के सभी कार्यों में ये अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं, अच्छा निष्पादन देते हैं, ठीक है। इनका सामाजिक व्यवहार भी अच्छा रहता है लगभग लगभग। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मानव के लिए महत्वपूर्ण किसी भी क्षेत्र में अस्वभावता अच्छा निष्पादन देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बच्चों के संदर्भ में संवर्धन का क्या अर्थ है, ठीक है। पच्चीस प्रतिभाशाली बच्चों के संदर्भ में आपको बताना है कि जो संवर्धन होता है इसका क्या अर्थ होता है। सशैक्षणिक गतिविधियों के संपादन की गति में को बढ़ाना, या फिर ऑप्शन बी है ऐसे शिक्षार्थियों को वर्तमान स्तर या फिर ग्रेड को छोड़कर अगले स्तर में प्रोन्नत करना, या फिर ऑप्शन सी है आकलन को प्रक्रिया का संवर्धन करना, या फिर ऑप्शन डी है शैक्षणिक गतिविधियों के संपादन में संवर्धन करना। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, शैक्षणिक गतिविधियों के संपादन में संवर्धन करना, ठीक है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? शिक्षक दिवस पर कक्षा को पढ़ाना, ऑप्शन बी है अभी हाल ही में हुए स्कूल मैच का प्रतिवेदन लिखना, या फिर ऑप्शन सी है दी गई संकल्पनाओं के आधार पर मौखिक नाटक लिखना, या फिर ऑप्शन डी है पांच पाठों के अंत में दिए गए अभ्यासों को एक बार में हल करना। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पांच पाठों के अंत में दिए गए अभ्यासों को एक बार में हल करना। वैसे तो सी और बी भी करेक्ट हो सकता है, लेकिन सबसे एक्यूरेट लग रहा है ऑप्शन डी, जो कि आपका सही हो जाएगा, पांच पाठों के अंत में दिए गए अभ्यासों को एक बार में हल करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बच्चे सामान्यतः अपने शिक्षकों को पसंद नहीं करते हैं, बिना किसी की सहायता से अपने सामर्थ्य का पूर्ण विकास करते हैं, मानव के महत्वपूर्ण किसी भी क्षेत्र में अस्वभावता अच्छा निष्पादन देते हैं। ऑप्शन डी है सामान्यतः शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं और अंतःक्रिया में अच्छे नहीं होते हैं। मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मानव के लिए महत्वपूर्ण सभी क्षेत्र में स्वभावतः अच्छा निष्पादन देते हैं, ऑप्शन सी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली बच्चों के संदर्भ में संवर्धन का क्या अर्थ है? ये भी हम लोगों ने क्या इस क्वेश्चन को भी कर लिया था, एक दो क्वेश्चन रिपीट हो गए हैं। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, शैक्षणिक गतिविधियों के निष्पादन में संवर्धन करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिभाशाली विद्यार्थियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयुक्त है? ये भी हम लोगों ने पढ़ लिया था। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयुक्त है? अधिकतम बच्चों को सम्मिलित करते हुए कक्षा में चर्चा करना, विद्यार्थियों को सम्मिलित करते हुए अध्यापक द्वारा निर्देशन, ऑप्शन सी है सहकारी अधिगम तथा पीयर ट्यूटरिंग सहपाठियों द्वारा अनुशिक्षण, या फिर ऑप्शन डी है अध्यापन के लिए योग्यता आधारित समूहीकरण। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का। अगर आपको आंसर पता है तो वीडियो को अभी के अभी पॉज कीजिए, कमेंट में इसका आंसर लिखे, उसके बाद वीडियो को कंटिन्यू करें। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयुक्त है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विद्यार्थियों को सम्मिलित करते हुए अध्यापक द्वारा निर्देशित करना। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता विशेषता है प्रतिभाशाली बालकों की, सामान्य बालकों की, सृजनशील बालकों की, या फिर ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रतिभाशाली बालकों की। ठीक है, किसी भी समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता, वातावरण के दोषों, कमियों एवं रिक्तियों के प्रति सजगता विशेषता, ये जो विशेषता है ये किसकी होती है? प्रतिभाशाली बालकों की विशेषता होती है।
अधिगम निर्योग्यता का लक्षण है भागने की प्रवृत्ति होना, अशांत, ऊर्जावान एवं विध्वंसक होना, अवधान संबंधी बाधा या फिर विकार या फिर अभिप्रेरणा का अभाव। तो क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट आंसर हो जाएगा अवधान संबंधी बाधा या फिर विकार। अधिगम निरोगिता का लक्षण क्या है? अवधान संबंधी जो बाधा या फिर विकार होता है उसे हम लोग कहते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है। अधिगम को प्रभावित करने वाला वो कौन सा व्यक्तिगत कारक है? संसार के साधन, समवयस्क समूह, अध्यापक या फिर परिपक्वता एवं आयु। तो क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, परिपक्वता एवं आयु। ये व्यक्तिगत कारक है, ठीक है, क्योंकि खुद के व्यक्तित्व से संबंधित है ये, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा परिपक्वता एवं आयु। क्वेश्चन नंबर 20 है, निम्न में से कौन सा कथन किसी व्यक्ति के मानसिक स्वास्थ्य को उत्तम रूप से प्रदर्शित करता है? पूर्ण अभिव्यक्ति, संगतिकरण और सामान्य लक्ष्य की ओर निर्देशन। ऑप्शन बी है मानसिक विकारों का न होना। ऑप्शन सी है व्यक्तित्व के विचार से मुक्ति या फिर ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपरोक्त में से सभी, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बालक प्रसंगबोध परीक्षण तीन वर्ष से दस वर्ष की आयु के बालकों के लिए बनाया गया है। इस परीक्षण में कार्ड में प्रतिस्थापित किए गए हैं सजीव वस्तुओं के स्थान पर निर्जीव वस्तुओं की, लोगों के स्थान पर जानवरों की, या फिर पुरुषों के स्थान पर महिलाओं को, या फिर वयस्क के स्थान पर बालकों को। तो क्वेश्चन नंबर 21 का करेक्ट आंसर देने का प्रयास करेंगे आप सभी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सजीव वस्तुओं के स्थान पर निर्जीव वस्तुओं की, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, प्रतिभाशाली होने का संकेत निम्न में से कौन सा नहीं है? विचारों में सृजनात्मकता, दूसरों के साथ लड़ना, अभिव्यक्ति में अनूठापन या फिर ऑप्शन डी है कौतूहल। तो क्वेश्चन नंबर 22 का करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरों के साथ लड़ना, ठीक है। दूसरों के साथ लड़ना प्रतिभाशाली होने का किसी भी प्रकार का संकेत नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दूसरों के साथ लड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, बालिका शिक्षा को महत्व देना उचित है कारण बालिकाओं बालक से अधिक बुद्धिमती होती है, बालिकाएं बालकों से अल्पसंख्यक है, या फिर अतीत में बालिकाओं को बुरी तरह से विभेदित किया जाता था। ऑप्शन डी है किसी सामाजिक परिवर्तन के नेतृत्व में केवल बालिकाएं समर्थ है। तो क्वेश्चन नंबर 23 का करेक्ट आंसर हो जाएगा तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, किसी सामाजिक परिवर्तन के नेतृत्व में केवल बालिकाएँ समर्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, यदि कोई विद्यार्थी अपना सम्मान नहीं करता है तो आप उसकी उपेक्षा करेंगे, परीक्षा में कम अंक देंगे, उसके अभिभावकों से बात करेंगे या फिर उसे डांटेंगे। तो ट्वेंटी फोर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उसके अभिभावकों से बात करेंगे, ठीक है, क्योंकि उनके अभिभावक ही होते हैं जो कि उनका सबसे पहले शिक्षा देते हैं, ठीक है। अगर घर में उनको अच्छी तरीके से सिखाया जाता है बड़ों का सम्मान करना, तो वो बच्चे ऑटोमेटिकली बड़ों का सम्मान करते हैं, उनका भाषा भी उसी प्रकार होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उसके अभिभावक से बात करेंगे, उसे डांटने नहीं लग जाएंगे या फिर परीक्षा में कम अंक नहीं देंगे या फिर उसकी उपेक्षा नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, शिक्षक का बर्ताव होना चाहिए प्रशासनात्मक, शिक्षाप्रद, आदर्शवादी या फिर निदेशात्मक। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का करेक्ट आंसर हो जाएगा आदर्शवादी, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा आदर्शवादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रतिभाशाली बालक की आप मदद कर सकते हैं, उस पर अधिक ध्यान देकर, उस पर अधिक पुस्तकें देकर, उसे अधिक समय देकर या फिर उसे संबंधित अधिगम अनुभव देकर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उसे संबंधित अधिगम अनुभव देकर, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भावात्मक रूप से संतुलित छात्र कक्षा कक्ष में अपने सहपाठियों से मैत्रीपूर्ण सहसंबंध रखता है। ऑप्शन बी है, कक्षा कक्ष में अपने सहपाठियों से प्रभावी अंतःक्रिया नहीं रखता है। या फिर ऑप्शन डी है, वह नवीन विचारों में कोई योगदान नहीं देता है। ऑप्शन डी है, सहपाठियों द्वारा दिए गए विचारों का सम्मान नहीं करता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कक्षा कक्ष में अपने सहपाठियों से मैत्रीपूर्ण सहसंबंध रखता है। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्यापक के समय अध्यापक को निम्न अध्यापन के समय अध्यापक को निम्नलिखित में से किसका सर्वाधिक ध्यान रखना चाहिए? विषय वस्तु का, विद्यार्थियों की आयु का, व्यक्तिगत विभिन्नता का या फिर विद्यार्थियों की पारिवारिक पृष्ठभूमि का। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, व्यक्तिक भिन्नता का, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा, व्यक्तिक भिन्नता का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण किसी मापक उपकरण के लिए सर्वाधिक वांछनीय है? विश्वसनीयता, वैधता, वस्तुनिष्ठता या फिर मानक। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन ए विश्वसनीयता, ठीक है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, प्रधानाध्यापक या वरिष्ठ शिक्षक के लिए विद्यालय में कौन सी नेतृत्व शैली व्यवहार बेहर बेहतर है?
सत्ताधारी नेतृत्व, प्रजातांत्रिक नेतृत्व, अहस्तक्षेपी नेतृत्व या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रजातांत्रिक नेतृत्व। ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा प्रजातांत्रिक नेतृत्व। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। झारखंड से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो बाउंड टू Education चैनल को विजिट कर सकते हैं। वहां पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा जहां पे झारखंड से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं से संबंधित वीडियोस आपको देखने को मिल जाएंगे। जेटेट और सीटेट से संबंधित जितने भी इससे पहले मैंने वीडियोस अपलोड किए हैं उन सारे वीडियोस को देख ले, ठीक है, जिससे आपको एक प्रकार से समझ में आ जाए कि झारखंड में किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे और इसी प्रकार वीडियोस को देखने के लिए सामने के बेल के आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि जो भी न्यू वीडियोस इस चैनल में अपलोड होंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक डायरेक्टली पहुंच सके। धन्यवाद। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।